नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि इस वक्त जो Kashmir Files फिल्म जो है काफ़ी बेहतरीन जो है प्रदर्शन करती नजर आ रही है। तो Kashmir Files box office पर मानो कमाल कर रही है। काफ़ी लो बजट में बनी यह फिल्म आज के डेट में अगर इसका आपको आंकड़ा बताया जाए तो ये 234.3 करोड़ तक पहुंच गई है और जल्द ही 250 करोड़ के आंकड़े को पार करने वाली है। साफ तौर पर यह जो है बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। तो एक तरफ इस फिल्म का इतना बेहतरीन कमाल का प्रदर्शन box office पर देखने के लिए मिल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ इस फिल्म को लेकर लगातार बयानबाजी जारी है, लगातार राजनीति जारी है, लगातार इसे लेकर जो है अब एक देखने के लिए मिल रहा है, एक रिफ्ट देखने के लिए मिल रहा है, जहां पर एक तरफ ऐसे लोग हैं जो इस फिल्म को काफ़ी पसंद कर रहे हैं, इस फिल्म को लेकर बात कर रहे हैं, इस फिल्म के बारे में चर्चा कर रहे हैं, इस फिल्म से जुड़ाव महसूस कर रहे हैं। वहीं एक तरफ ऐसे लोगों का सेक्शन बढ़ चुका है जो तो या तो इस फिल्म पर राजनीति कर रहे हैं, इस फिल्म को प्रोपागेंडा बता रहे हैं, या फिर इस फिल्म से जुड़े पूछे गए एक सवाल को लेकर भी उनके अंदर जो है चिड़चिड़ाहट देखने के लिए मिल रही है। और ऐसा ही कुछ इस बार फिर से देखने के लिए मिला और इस लिस्ट में एक और नाम शामिल हो चुका है और वो है Bollywood के एक्टर John Abraham का। John Abraham से जब एक पत्रकार पूछती है the Kashmir files को लेकर, तो वो पत्रकार पर इतना ज़्यादा भड़क जाते हैं कि वो उन्हें कहते हैं कि दिमाग क्या आप अपने घर छोड़कर आई हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना है आपने। तो ऐसे में इस पूरा मामला ये क्या है, क्यों John Abraham ने ऐसी बात कही उस पत्रकार को, इसके बारे में हम आपको जरा विस्तार से बता देते हैं। बता दें आपको कि Bollywood के मशहूर प्रोड्यूसर Vivek Agnihotri की फिल्म the Kashmir files इन दिनों चर्चा में बनी हुई है। कश्मीरी पंडितों पर आधारित इस फिल्म का कोई Bollywood कलाकारों ने समर्थन जो है नहीं किया और साथ ही जिसमें सलमान खान, अक्षय कुमार, कंगना रनौत और यामी गौतम शामिल है जिन्होंने इस फिल्म को समर्थन दिया। हालांकि कुछ कलाकार ने the Kashmir files पर चुप्पी साधना ही बेहतर समझा। हाल ही में अपनी फिल्म जो को लेकर प्रमोशन करने आए थे Bollywood एक्टर John Abraham से भी इस फिल्म को लेकर सवाल पूछे गए। अपने फिल्म अटैक के प्रमोशन के दौरान एक पत्रकार द्वारा John Abraham से the Kashmir files पर विचार जानने की कोशिश की गई, लेकिन एक्टर न केवल ये सवाल सुनकर बिफर पड़े बल्कि उन्हें उन्हें पत्रकार को भी खूब खरी खोटी सुनाई। John Abraham ने the Kashmir file से जुड़े सवाल पर नाराजगी जाहिर की। उन्होंने पत्रकार के ऊपर जो है झल्लाना शुरू कर दिया। उन्होंने पत्रकार का जवाब देते हुए कहा, लगता है आपको News डेस्क पर कोई कंट्रोवर्सी लेकर जाने के लिए कहा गया है, इसीलिए ही आप यहाँ आए हैं और पूछ रहे हैं the Kashmir files पर कुछ बताएं।
वैसे मैं ये क्यों करूंगा। बता दें कि John Abraham का गुस्सा यहीं शांत नहीं हुआ, वो आगे भी इस फिल्म को लेकर जो है बयानबाजी करते नजर आए और John Abraham ने लेकर फिर आगे उन्होंने जो है कहा क्योंकि उनकी फिल्म जो है वो ओवर एक्शन सीन से जुड़ा सवाल किए जाने पर भी पत्रकार को खूब जो है लताड़ा, क्योंकि वहां पर जब उनकी जो एक गुस्सा एक था कि Kashmir Files को लेकर क्यों सवाल पूछा जा रहा है, तो जब उनके फिल्म को ओवर एक्शन सीन से जोड़ा गया तो यहाँ पर भी पत्रकार को जो है झल्लाते नजर आए, यहाँ तक कि उसे डम भी कहा। दरअसल पत्रकार ने उनसे सत्यमेव जयते का हवाला देते हुए पूछा कि उनकी फिल्मों में एक्शन का ओवरडोज क्यों होता है। इस सवाल पर एक्टर ने उन्हें डम कह दिया। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। John Abraham ने आगे जवाब दिया और कहा कि मैं अटैक के बारे में बात करता हूं, अगर आपको इसके साथ कोई परेशानी है तो मुझे माफ़ कीजिएगा, मैं वाकई में आपका दिल दुखाया है। शारीरिक तौर पर भी फिट होने की जगह मैं मानसिक तौर पर फिट होने की कोशिश कर रहा हूँ, जिससे मैं इस तरह के बेतुके सवालों का जवाब दे सकूं, क्योंकि यहाँ मौजूद लोग वाकई में बहुत डम है। एक्टर ने उस व्यक्ति के हवाले से सबसे माफी मांगी और बोली, यह इंसान आपका दिमाग घर पर छोड़कर आया है। तो साफ तौर पर कहा कि ये इंसान अपना दिमाग घर पर छोड़कर आया, यानी पत्रकार के लिए ऐसे शब्दों का जो है इस्तेमाल करते John Abraham नजर आए। तो यहाँ पर सिर्फ एक फिल्म थी, इस फिल्म पर प्रतिक्रिया देनी थी, लेकिन इस फिल्म पर प्रतिक्रिया देने से पहले जो है ये झल्लाते नजर आए। तो साफ तौर पर इनका जो ये गुस्सा है ये देखने के लिए मिला कि आखिर Kashmir Files पे मेरे से सवाल क्यों पूछा जा रहा है, Kashmir Files एक कंट्रोवर्शियल फिल्म है, इस तरीके से उन्होंने पत्रकार को डम कह दिया, अपना दिमाग घर पर छोड़कर आए हैं, इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा जो है गुस्से में काफ़ी ज़्यादा शांत हो गए और इस तरीके से वो टिप्पणी करते नजर आए। तो पहले स्टार्ट में जो है पूरा Bollywood इस फिल्म को लेकर चुप था, जिसे लेकर कंगना रनौत लगातार जो है बयानबाजी करती नजर आई थी। कंगना रनौत ने कहा भी था कि ये फिल्म ऐसी आई है जिसने Bollywood के पाप धुल दिए हैं, Bollywood की चुप्पी को लेकर भी उन्होंने कई बार सवाल खड़े किए थे। इसके बाद धीरे धीरे जब कोई एक्टर अपने फिल्म की प्रमोशन करने के लिए नजर आया, जब वहां पर एक हैशटैग यूज होने लगा था कि हैशटैग Boycott Bollywood, और इसके बाद जब ये हैशटैग इस्तेमाल होने लगा उसके बाद जो भी अपनी फिल्म का प्रमोशन करने आ रहे थे, चाहे आमिर खान हो या फिर अक्षय कुमार हो या फिर कोई भी, आपको बता दें कि अभी हाल ही फिलहाल में हीरोपंती टू थी तो उसको लेकर टाइगर श्रॉफ हो, तापसी पन्नू हो, हर व्यक्ति जो है इस फिल्म के बारे में जो सवाल पूछे गए तो या तो उन्होंने कहा कि ये फिल्म अच्छी है, या तो उन्होंने कहा कि हमने फिल्म देखी नहीं है लेकिन मैं देखूंगा, या तो उन्होंने लोगों से इस फिल्म को देखने की अपील की, क्योंकि उन्हें अपना प्रमोशन करना था फिल्म का और उन्हें पता था कि लोग का ये फिल्म से काफ़ी ज़्यादा जुड़ाव है। तो इस फिल्म के खिलाफ बोला गया एक भी शब्द उनके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है और यही कारण है कि इसे देखते हुए Bollywood जो है इस सवाल से या तो बचता नजर आया या फिर इससे फिल्म को बेहतर या फिर दो लोगों को इसे देखने की सलाह देता नजर आया। अब ऐसे में John Abraham का रिएक्शन भी आप देख सकते हैं किस तरीके से John Abraham जो है इस पर भड़क गए हैं। ये आपको बता दें कि जिस तरीके से अभी कई सारी फिल्मों का काफ़ी बेहतर प्रदर्शन रहा है, जिसमें आपको बता दें कि आरआरआर भी बहुत बेहतरीन तरीके से काम कर रहा है।
तो साफ तौर पर Bollywood का जो अभी हाल है कुछ इस तरीके से ही हो गया है, जिसे देखकर अब वो भी अवगत है और पूछते हैं कि हमारी फिल्में क्यों नहीं चलती है, साउथ की फिल्में यहाँ क्यों चल जाती है, क्योंकि साउथ का कंटेंट ऐसा होता है और यहाँ पर जो अपनी फिल्म जो बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है उनके लिए इनका समर्थन बिल्कुल भी नहीं रहता है। तब आपको हम आप लोगों की भी प्रतिक्रिया बताते हैं कि आखिर लोग इस बयान पर जो कि अब John Abraham की तरफ से दिया गया है, जिस पर वो बचते नजर आए, इस पर क्या प्रतिक्रिया देते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ लोगों ने कहा है कि इन्हें अनदेखा करिए और इनके जो इस तरीके के एक्टर हैं जो कि कश्मीर फाइल को इग्नोर कर रहे हैं उनको भी बॉयकॉट करिए। वहीं आपको बता दें कि एक और व्यक्ति हैं सोम गुर्जर, उन्होंने लिखा कि कैसे अभिनेता है, इनमें संवेदना नाम की कोई चीज़ नहीं है क्या, हैशटैग Boycott Bollywood. वहीं आपको बता दें कि एक और व्यक्ति ने सिर्फ लिखा हैशटैग Bollywood फॉर एवर। वहीं आपको बता दें कि लेलन आर ने भी इसे लेकर ट्वीट किया, जो कि एक Twitter हैंडल है, उन्होंने लिखा कि अब तेरी मूवी सुपर फ्लॉप होगी। वहीं आपको बता दें कि एक और व्यक्ति ने लिखा hashtag boycott Bollywood, hashtag boycott John Abraham. बता दें कि स्वीटी मल्होत्रा करके भी Twitter हैंडल है, उन्होंने भी John Abraham के Kashmir Files पर जो ये उनकी प्रतिक्रिया देखी उन्होंने, तो उसके बाद उनका भी ट्वीट है, उन्होंने लिखा है कि John Abraham, इमरान हाशमी और रितेश देशमुख ये तीनों Kashmir Files के विरोध में उतर चुके हैं। बुरा लग रहा है, लेकिन इन सड़क के भिखारियों को विरोध करने लायक बनाया भी तो आप और हमने है। साथ ही आपको बता दें कि धर्म रघुवंश करके भी एक Twitter हैंडल है, उन्होंने भी इसे लेकर जो है ट्वीट किया और उन्होंने एक आर्टिकल साझा किया कि किस तरीके से John Abraham जो है एक इंग्लिश आर्टिकल साझा किया है, जिसमें साफ तौर पर दिख रहा है कि किस तरीके से John Abraham जो है पत्रकार द्वारा पूछे गए Kashmir Files को लेकर सवाल पर झल्ला उठे थे। इसे लेकर उन्होंने ट्वीट करके लिखा कि Kashmir Files पर प्रश्न पूछा तो John Abraham बोला कि घिसी पिटी बातों पर बात नहीं करना चाहता, इसकी Attack Film आ रही है, पूरा बैंड बजा दो भक्तों, बहिष्कार Bollywood, hashtag boycott attack, hashtag boycott Bollywood. तो अभी इसे लेकर बॉयकॉट करने की मांग की जा रही है। लगातार जो है इस तरीके से बातें निकलकर सामने आ रही है। फिल्म को बॉयकॉट करने के लिए कहा जा रहा है क्योंकि इस तरीके से एक आंसर एक्सपेक्टेड नहीं था। इस तरीके से पत्रकार को डम कहना या अपना दिमाग घर पर छोड़कर आए, सिर्फ इसीलिए क्योंकि पत्रकार ने एक जेन्युइन सवाल पूछा और ऐसा नहीं है सिर्फ John Abraham से, पत्रकार हर व्यक्ति से, हर स्टार से ये सवाल पूछ रहे हैं, उनकी प्रतिक्रिया ले रहे हैं The Kashmir Files पे, क्योंकि Kashmir Files सच में बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन करती नजर आ रही है। महज बारह करोड़ में बनी फिल्म जो है इतना बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है, जिसकी वजह से कोई भी अगर फिल्म इतनी हिट रहती है, इतना बेहतरीन प्रदर्शन करती है, तो उससे जुड़े हुए सवाल पूछे जाते हैं Bollywood से, क्योंकि उससे जुड़ा हुआ फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ मामला रहता है तो फिल्म इंडस्ट्री के लोगों से पूछा जाता है। लेकिन यहाँ पर इस फिल्म के पे जवाब देने से ऐसे बच रहे हैं जैसे कितनी बड़ी एक कॉन्ट्रोवर्सी खड़ी हो जाएगी। तो फिल्म जो है बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन करती नजर आ रही है। अगर वर्ल्ड वाइड बात करें तो वर्ल्ड वाइड उन्होंने दो सौ पचास करोड़ का जो आंकड़ा है वो पार कर चुकी है। वर्ल्ड वाइड जो है दो सौ बावन 2.45 करोड़ रुपीस का आंकड़ा उनको जो है देखने के लिए मिल रहा है। वहीं अगर यहाँ पर बात करें, देश की बात करें, यहाँ पर भारत की बात करें तो यहाँ पर टोटल में जो है 234.03 करोड़ का जो आंकड़ा है वो करिए, यानी यहाँ पर भी जल्द 250 करोड़ के आंकड़े में और वर्ल्ड वाइड जल्द ही 300 करोड़ के आंकड़े को ये पार करती नजर आएगी, 300 करोड़ के क्लब में भी शामिल हो जाएगी। तो साफ तौर पर इतना बेहतरीन प्रदर्शन एक फिल्म कर रही है क्योंकि इस फिल्म से लोगों का जुड़ाव देखने के लिए मिल रहा है। box office पर बहुत बेहतरीन प्रदर्शन हो रहा है, लोग टिकट काट रहे हैं, जा रहे हैं, इस फिल्म को देख रहे हैं। एक सच्चाई जो तीस बत्तीस सालों से दबा कर रखी गई थी, इस सच्चाई को सामने लाया गया, बड़े पर्दे पर दिखाया गया। लोग इस, इस फिल्म से जो है काफ़ी राब्ता कर रहे हैं, देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, फील कर पा रहे हैं और कहीं ना कहीं Kashmir Files की ही then है कि आज इतने दिनों से जिसे काफ़ी मतलब सही तरीके से अपनी ज़िंदगी जो बिता रहे थे बिट्टा कराटे, अब उनके ऊपर भी कार्रवाई देखने के लिए मिल रही है। तो इस फिल्म ने लोगों की आंखें खोल दी है, कहीं ना कहीं उस वक्त के जो प्रशासन है उनकी पोल भी खोल दी है और अब आप देख सकते हैं कि बाद एक बड़ी कार्रवाई भी देखने के लिए मिल रही है। तो साफ तौर पर यहाँ पर जो एक आप कह सकते हैं कि एक लहर बन चुकी है ये फिल्म, जिस लहर से Bollywood के कुछ अभिनेताओं को डर लग रहा है, जिस लहर से जो है उन्हें पता है कि उनकी फिल्म डूब जाएगी क्योंकि वो Kashmir Files के सामने कोई स्टैंड ही नहीं उनका देखने के लिए मिल रहा है। बच्चन पांडे का ही हाल आप देख लीजिए, वो भी जो है the Kashmir files के साथ थोड़ा लगा कि वो बहुत बेहतरीन प्रदर्शन कर सकते हैं, कहीं ना कहीं उनकी फिल्म जो है काफ़ी नीचे स्तर पर चली गई क्योंकि उस वक्त the Kashmir files चल रहा था और इस बात को खुद अक्षय कुमार ने भी माना। अक्षय कुमार ने खुद भी कहा कि मेरी फिल्म को डुबोने के पीछे the Kashmir files है क्योंकि the Kashmir files बहुत बेहतरीन फिल्म है और ये इतनी बेहतरीन तरीके से चल रही है कि मेरी फिल्म इससे पीछे रह गई। तो इस तरीके से कई सारे बड़े बड़े Bollywood स्टार्स की जो फिल्म है जब Kashmir Files से क्लैश कर रही है तो उनकी फिल्म का हाल जो है इस तरीके से ही देखने के लिए मिल रहा है। और यही कारण है कि इस तरीके से जो है कुछ Bollywood स्टार्स में, कुछ Bollywood एक्टर्स में इस फिल्म को लेकर नाराजगी दिख रही है और सिर्फ फिल्म से जुड़े हुए कुछ सवाल अगर पूछे जा रहे हैं तो उसमें ही इनकी बौखलाहट चरम पर पहुंच जा रही है। तो साफ तौर पर John Abraham का हमने आपको रिएक्शन बताया कि किस तरीके से पत्रकार ने सिर्फ उनसे पूछा कि Kashmir Files पर क्या रिएक्शन देना चाहेंगे आप, तो उन्होंने उन्हें डम कह दिया, अपना दिमाग घर पर छोड़कर आए हैं, इस तरीके की बातें उनसे वो कहते नजर आए, काफ़ी रूड हो गए वो। तो साफ तौर पर ये झल्लाहट देखने के लिए मेरे साथ ही हमने आपको बताया कि लोगों का इस पर क्या रिएक्शन है। लोग जो है अब Bollywood को एक बार फिर से बॉयकॉट करने की मांग कर रहे हैं। लोग जो है इस बार बार ट्वीट करके जो है सवाल खड़े कर रहे हैं, एक के बाद एक सवाल पूछ रहे हैं और Boycott Bollywood करने की मांग कर रहे हैं। फिल्म को भी अटैक, जो फिल्म का प्रमोशन करने आए थे John Abraham, उसे भी बॉयकॉट करने की मांग कर रहे हैं। तो ऐसे में अब इसे लेकर और क्या स्टार्स क्या कुछ कहेंगे Kashmir Files पर और क्या कुछ प्रतिक्रिया देखने के लिए मिलती है, इससे जुड़ी अपडेट्स भी हम आपको आने वाले वक्त के साथ देते रहेंगे। लेकिन तब तक के लिए ये पूरा मुद्दा आपने जाना, John Abraham का जो रिएक्शन था Kashmir Files के सवाल पे वो भी आपने जाना। साथ ही हमने आपको बताया कि the Kashmir Files ने box office का कलेक्शन वर्ल्ड वाइड क्या है और यहाँ पर क्या है, टोटल अमाउंट भी हमने आपको बताया। तो इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।